Hello everyone, welcome back to the Pharmacy India. So आज हम एक नई शुरुआत करने जा रहे हैं और शुरुआत में ही मैं यहां पर क्लियर कर दूं, आज हम इस वीडियो में एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके जीपैट 2022 में पूछा गया है। सब्जेक्ट है फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस। अब सर क्वेश्चन कैसा पूछा गया है वो भी बात करते हैं, बट उसके पूरे डिटेल्ड TRANSLATION के साथ। और मैं यहां पर बात करूंगा इस टाइप के क्वेश्चन से हर बार क्वेश्चन बन सकता है आपका फार्मासिस्ट में भी और ड्रग इंस्पेक्टर में as well as NIPER exam में। तो यहां पर जीपैट 2022 में आया तो है, पर इससे रिपीटेटिव भी क्वेश्चन आए हैं। तो हमारा ये कॉन्सेप्ट है इन वीडियोस को बनाने का, आप तक पहुंचने का, कि आप कुछ ही मिनटों में एक अच्छा कॉन्सेप्ट सॉल्व कर सके। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, India's first central drug laboratory was established as, जिसको आप सीडीएल भी बोलते हैं। तो यहां पर जूरिस्प्रूडेंस से क्वेश्चन पूछा गया कि इंडिया की पहली CENTRAL DRUG LABORATORY आखिरकार कहां पर थी। तो आंसर हमारा क्या है, ऑप्शन क्या है? सबसे पहले मुंबई, लखनऊ, कोलकाता, हैदराबाद। तो याद रखिएगा जो इंडिया की सबसे पहली सीडीएल, जिसको CENTRAL DRUG LABORATORY बोला गया है, वो थी कोलकाता में। यस, तो अब यहां पर हम जानेंगे इस वीडियो की मदद से कि सर और कौन-कौन सी लेबोरेटरीज है और कहां पर सिचुएटेड हैं। तो एग्जाम में किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछा जाए तो हम आराम से उसका आंसर बना सके। तो चलिए इस टेबल की मदद से आप बहुत बेहतरीन तरीके से समझ जाएंगे। तो सबसे पहले गवर्नमेंट ओपियम फैक्ट्री की अगर मैं बात करूं तो जो गवर्नमेंट ओपियम फैक्ट्री है वो गाजीपुर और नीमच में है। तो याद रखिएगा, गांजे के नाम से याद रखिएगा गाजीपुर, गाजीपुर, ठीक है। तो गांजा, ओपियम, ठीक है। इंस्टीट्यूट ऑफ माइक्रोबियल टेक्नोलॉजी, जिसको इमटेक के नाम से, एमटेक के नाम से, चंडीगढ़, ठीक है। टेक्नोलॉजी का शहर है चंडीगढ़ हमारा, ठीक है। बीसीजी वैक्सीन लेबोरेटरी हमारा है कोलकाता, ठीक है। CENTRAL DRUG LABORATORY देखिए यहां पर जो आंसर था वो है कोलकाता। अगेन सीडीआरआई, सीडीआरआई लखनऊ में है, ठीक है। Central drug research institute, confuse नहीं होना, सीडीएल सीडीआरआई में। फिर उसके बाद सीआरआई कसौली में। अब सीआरआई जो है सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट, वो किस किस के लिए है कसौली में? वो एंटीटॉक्सिन, सेरा वैक्सीन और एंटीजन को टेस्ट करने के लिए बनाया गया है कसौली में। उसी के बाद इंडियन ड्रग मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन जो आईडीएमए है वो मुंबई में है, और इंडियन आईवीआरआई, आईवीआरआई कंफ्यूज नहीं होना है, सीडीएल, सीडीआरआई, सीआरआई, आईवीआरआई, ये है इज्जत नगर। वहीं पर सेंट्रल इंडियन फार्माकोपियल, ठीक है, लेबोरेटरी गाजियाबाद में है। Indian society of blood transfusion जो है पुणे में, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और मैं यहां पर क्लियर करूंगा, आप हमारा Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हैं, तो वहां पर आपको ये टेबल्स मिल जाएंगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उसको जाकर वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। जीपैट की अपडेट्स वहां पर आपको मिलती रहेगी। उसी के बाद मैं बात करूंगा Indian plasma fractionation centre Mumbai, ठीक है, एनआईसीडी आपका न्यू दिल्ली में है, national institute of virology Pune में है, ठीक है, ओपीपीआई मुंबई, आईसीआरसी मुंबई में है, डाबर रिसर्च फाउंडेशन आपका गाजियाबाद, नेशनल आयुर्वेदा इंस्टीट्यूट जयपुर में है, ब्रिटिश फार्माकोपियल कमीशन लंदन में है, डब्ल्यूएचओ जेनेवा हेडक्वार्टर। तो यहां पर पेटेंट ऑफिस आपका दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और पेट, अ, mainly patent information centre Nagpur. अब यहां पर दो चीजें हैं, patent office and information centre, तो ये कंफ्यूज नहीं होना है। उसके बाद यूएनईएससीओ आपका है पेरिस हेडक्वार्टर, यूनिसेफ में फ्रांस हेडक्वार्टर, ठीक है, आईएमएफ वॉशिंगटन डीसी और headquarter of bureau of Indian standard that is in New Delhi. तो स्टूडेंट्स यहां पर ये टॉपिक और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरह से जुड़े रहें Pharmacy India के साथ। नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ मुलाकात होगी, क्योंकि अब तैयारी हुई और भी आसान। कहते हैं डरने की है क्या बात जब Pharmacy India है आपके साथ। जय हिंद।